शिकोहाबाद नगर के एटा रोड स्थित होटल ग्रीन पार्क में अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद की पत्रकार वार्ता आयोजित की गई, जिसमें अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कानपुर में होने वाले राष्ट्रीय प्रतिनिधि सम्मेलन एवं अभिनंदन समारोह के बारे में चर्चा की।
राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा कि वैश्य समाज और व्यापारियों की विभिन्न मांगों को लेकर कानपुर में राष्ट्रीय प्रतिनिधि सम्मेलन एवं अभिनंदन समारोह आयोजित होगा। इस सम्मेलन में फिरोजाबाद से भी बड़ी संख्या में समाज और व्यापारी भाग लेने पहुंचेंगे। कार्यक्रम तीन मार्च को प्रातः ग्यारह बजे होगा। इस सम्मेलन में भाग लेने की सभी से अपील की गई है। उन्होंने कहा कि सरकार ने कई मांगे मानी हैं, शेष मांगे भी पूरी हों, इसके लिए पूरी कोशिश होगी। उन्होंने कहा कि पूरे प्रदेश में वैश्य समाज के सिर्फ दो सांसद हैं, जबकि समाज की प्रदेश में छत्तीस प्रतिशत जनसंख्या है। समाज से जुड़े व्यापारी सर्वाधिक रोजगार उपलब्ध कराते हैं तथा राजस्व देते हैं। वैश्य समाज के लोगों को सरकारी संस्थानों में मनोनीत करने, विधान परिषद और राज्यसभा में भेजने की मांग समाज लंबे समय से कर रहा है। वैश्य समाज की उपवर्गों को पिछड़े समाज में शामिल करने की मांग भी लंबित है। वैश्य समाज की मांगों को सरकार ने अब तक पूरा किया है, जो शेष मांगे हैं उन्हें भी पूरा किया जाए, जिसमें प्रमुख जीएसटी में पेनल्टी के साथ साथ सजा का प्रावधान खत्म किया जाए, जीएसटी पंजीकृत व्यापारियों को 10 लाख का बीमा दिया जाए तथा मृतकों के आश्रितों को 20 लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी जाए। वहीं व्यापारियों को पैंसठ वर्ष की आयु में व्यापारी वृद्धावस्था पेंशन दी जाए। इस अवसर पर राजीव गुप्ता, सचिन सिंघल, सोनी गंभीर आदि मौजूद रहे।
वैश्य एकता परिषद का राष्ट्रीय प्रतिनिधि सम्मेलन एवं सम्मान समारोह तीन मार्च को कानपुर में आहूत किया गया है। इस सम्मेलन में राजनीतिक, सामाजिक व आर्थिक प्रस्ताव भी पारित होने हैं। राजनीतिक दृष्टि से उत्तर प्रदेश में 12 लोकसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहां वैश्य समाज की प्रभावी संख्या है। वर्तमान समय में मात्र दो सांसद वैश्य समाज के हैं। इस सम्मेलन के माध्यम से जो वैश्य बाहुल क्षेत्र है, मांग उठाई जाएगी कि उन वैश्य प्रभावी क्षेत्रों से वैश्य समाज के बंधुओं को टिकट देने का कार्य किया जाए, क्योंकि अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद सदैव भारतीय जनता पार्टी के साथ रही है। इसलिए पुरजोर ढंग से मांग है कि जिस प्रकार से विगत विधानसभा के चुनाव में, नगर पालिका के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का समर्थन किया था, उसी तर्ज पर वैश्य बंधुओं को भी प्राथमिकता के आधार पर टिकट दिए जाएं।
प्रातः दर्पण न्यूज के लिए फिरोजाबाद से मुकेश गुप्ता की रिपोर्ट।